इंडियन रेलवे किने एक आम किसान हैं, जिसकी संपत्ति में हैं भारतियर रेल, और जिसको आज भी ही भारतियर रेल भुकतान देता है किस्मत का पहिया वाकई कब किस दशा में घूम जाए कोई नहीं सोच सकता कौन किस पल में रंक बन जाए और कौन राजा ऐसी ही एक कहानी है लुधियाना के किसान की जो रंग से राज़ा बन गया लुधियाना के कटाड़ा गाउं में रहने वाला किसान संपूर्ण सिंग जो अच्छानक से दिल्ली से अमरत सर जाने वाली ट्रेन संपूर्ण शताथी एक्स्प्रेस का मालिक बन गया दरसल साल 2007 में जब लुधियाना चंडिगर रेल लाइन का निल्माड कार चल रहा था तो इस दोरान रेलवे ने किसानों की जमीन का अधिग्रहड किया था और उस वक्त जमीन को 25 लाख रुपे प्रती एकड में अधिग्रहड किया था पर उतनी ही बड़ी जमीन को रेलवे ने नस्दीक के गाउ में 71 लाख रुपे प्रती एकड में अधिग्रहड किया और ना इंसाफी की और ये बात संपूर्ट सिंग को इतनी बुरी लग गई कि उन्होंने इस बात से नराज होकर कोट में अर्जी डाल दी और कोट ने किसान को मुआबज़ा देने को कहा जिसके बाद कोट ने पहले आदेश में मुआबज़े की रकम 25 लाख दी फिर 25 लाख से बढ़ा कर 15 लाख कर दी थी और कोट ने 2015 तक उत्तरी रेलवे को भुक्तान करने का आदेश दिया था लेकिन रेलवे ने सिर्फ 42 लाक रुपए ही दिये जबकि एक करोड से जादा रुपए चुकाना अभी भी बाकी था और जब रेलवे ने किसान के रुपए नहीं चुकाए तो साल 2017 में फिर एक बार नया आदेश दिया गया जिसमें दिला और सत्र न्यायधीश ने लुद्याना स्टेशन पर ट्रेन को कुर्क करने का आदेश दे दिया इसके साथ ही स्टेशन मास्टर के ओफिस को भी कुर्क करने को कहा गया और फिर संपूर्ण सिंग वकीलों के साथ स्टेशन पहुचे ट्रेन को कुर्क कर लिया गया और उनकी किस्मत यू पल्टी कि संपूर्ण सिंग उस ट्रेन के मालिक बन गये हलाकि section engineer ने अदालत के अधिकारी के जरिये ट्रेन को 5 मिनट में ही निकलवा लिया क्योंकि अगर ट्रेन कुर्क हो जाती तो सैकडों लोगों की आवजाही पर बात आ जाती इसलिए railway किसान को किराया देकर अपना भुकतान आज भी कर रहा है और यही नहीं यह मामला आज भी अदालतों के बीच ट्रेन की ही तरह घूम रहा है इस तरह एक मामूली किसान ने भातिय रेलवे को अपनी उंगली पर नचा डाला और रेलवे की एक भूलने किसान को रातो रात धन्ना सेट की गदी पर बिठा डाला